माँ भारती को प्रणाम करता हूँ, आप सबके इस गुरु माता पिता को प्रणाम करता हूँ, आप सभी लोगों को मेरी राम राम। हम लोग इतिहास को समझने की कोशिश कर रहे हैं और उसका जो कारण है मैं फिर से बताता हूँ। कारण यह है कि हम चाहते हैं, यह आश्रम चाहता है, यूथ अवेकनिंग मूवमेंट चाहता है कि बहुत उच्च कोटि के विद्वान युवा जो अपनी जिंदगी में भी बेहतर करें और वह राष्ट्र के लिए भी, देश के लिए भी, सोसाइटी के लिए भी एक मेजर कंट्रीब्यूशन दे सकें। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है देश का समग्र ज्ञान, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है देश की अर्थव्यवस्था को समझना। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके अंदर कुछ पर्टिकुलर स्किल्स आए, रीडिंग की, राइटिंग की, स्पीच की, और उसके साथ साथ आपका मोटिवेशन बहुत ज़्यादा हो और देश के इतिहास की, धर्म की सही जानकारी हो। हम लोगों की बहुत सारे लोग मजाक उड़ाते हैं और हिंदू धर्म को बार-बार कटघरे में खड़ा किया जाता है। इससे देश की शांति भी भंग होती है, सभी की शांति भंग होती है। जब हम किसी समुदाय को बिना किसी कारण कटघरे में खड़ा करना शुरू करते हैं तो सबकी शांति भंग होनी शुरू होती है, विकास के रास्ते अवरुद्ध होने लगते हैं। और आपने देख लिया कि जिस इकोनॉमी को हम बहुत वाइब्रेंट मानते हैं वो इकोनॉमी तीन महीने में हिल गई। और ना केवल भारत के संदर्भ में मैं ये बात कह रहा हूं, मैं अमेरिका के संदर्भ में भी ये बात कह रहा हूं, मैं न्यूजीलैंड के संदर्भ में भी ये बात कह रहा हूं, स्पेन के संदर्भ में भी ये बात कह रहा हूं। दरअसल विकास सतत प्रक्रिया है जो रोज होती है और इसीलिए उसके लिए बहुत जरूरी है एक शांत समाज हो। लेकिन शांत समाज कभी होता नहीं है, बनाना पड़ता है। और इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपकी तरफ जो उठती हुई उंगलियां हैं आप उसे शांत कर सकें और खामोखा की बातों से नहीं, लड़ाई झगड़े शोर शराबा इससे नहीं, तर्क से, लॉजिक होना चाहिए आपके पास।
एक बहुत बड़ा सिद्धांत क्या है कि आप यहाँ के हैं ही नहीं, और इस बात के ऊपर एक खासी पॉलिटिक्स जन्म ले रही है और आप लोग इसको पढ़ भी रहे होंगे, नहीं पढ़ रहे तो मेरा आपसे निवेदन है, जागरूक भारतीय बनने की कोशिश कीजिए। भारत हम सब का है, अगर हम जागरूक नहीं होंगे तो हम अपना रोल प्ले नहीं कर सकेंगे। देश की एक बहुत बड़ी जनता जागरूक नहीं है, इसलिए वो पार्टिसिपेट नहीं करती नेशन बिल्डिंग में। हमारे घर के लोग भी हैं, जरा दृष्टि डाल के देखिएगा, उनको कोई मतलब नहीं पड़ता देश कहां जा रहा है, उनको कोई मतलब नहीं होता कि समाज कहां जा रहा है, देश का इतिहास क्या है, किसी को कोई मतलब नहीं है। हमने अपने भगवान को भी इतिहास के नजरिए से जानने का प्रयत्न नहीं किया, इसलिए उंगलियां उठती हैं और जब उठती हैं हम रोते हैं, घुटते हैं, लेकिन उत्तर नहीं दे पाते क्योंकि होता नहीं है। तो एक नैरेटिव ये शुरू हो चुका है, आर्य बाहर जाओ। और देखिएगा कि जो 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 बातें उठती हैं वो एक दिन में नहीं उठती हैं, एक बड़ी लंबी भूमिका इसकी होती है और जिसे सामान्य बुद्धि समझ नहीं पाती। एक नैरेटिव ये उठना शुरू हुआ कि आर्य बाहर से आए थे, आर्य का इन्वेजन हुआ था और इन्वेजन होने के बाद वो यहां पर सेटल हो गए एज कोलोनाइजर। अब मजे की बात देखिए, बाबर कोलोनाइजर नहीं है इस देश के अंदर, लेकिन वो लोग जो सेम पैराडाइम पर बात करते हैं आर्यंस की, जो कि 2000, 3000, 5000 साल पुरानी बात है, उनको वो कोलोनाइजर बनाते हैं। ये डिफरेंस ऑफ पैराडाइम है, ये शक पैदा करता है, लेकिन इसका उत्तर लड़ झगड़ के नहीं देना है, तर्क से देना है और उसके लिए पढ़ना होगा। कम से कम कुछ लोग तो गंभीर ज्ञान लाएं, क्योंकि जब हम कहते हैं कि एक्ट लोकली थिंक ग्लोबली, तो ग्लोबल थिंकिंग कैसे आएगी जब एक बहुत बड़ी जनसंख्या दुनिया की मुख्य धारा में प्रवेश करेगी, मुख्य धारा को समझेगी, मुख्य धारा का हिस्सा बनेगी, और उसके बाद ही आप मुख्य धारा को प्रभावित कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते। उसका प्रयत्न नहीं हुआ, पुरानी पीढ़ियों में भी नहीं हुआ, इस पीढ़ी को भी अभी तक वो वो सिलेबस नहीं पढ़ाया जा रहा जिसमें भारतीय कूट भारतीयता कूट कूट कर भरी भरी हो। लेकिन हम लोग अपने से तो कोशिश कर सकते हैं, सब कुछ सरकारों पर नहीं छोड़ना चाहिए, अपने से भी प्रयत्न करना चाहिए।
मैं जो विषय ले रहा हूं आज और अगले लेक्चर में भी जारी रहेगा ये विषय, ये विषय एक, एक नैरेटिव बिल्डिंग है, इसलिए इसे बहुत ध्यान से समझिएगा। और मेरा ये आप सबसे निवेदन भी है कि जब हमारी वर्कशॉप खत्म होती है और दूसरी वर्कशॉप एक महीने बाद आती है तो इतने बीच में आप उसका अध्ययन करें, केवल इधर से सुने इधर से ना निकाल दें, कुछ नोट्स आपके हों बस उतना देख लें। मैं ये नहीं कह रहा कि एक इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को हिस्ट्री पढ़नी जरूरी है, मैं ये नहीं कह रहा कि एक मेडिकल स्टूडेंट को हिस्ट्री पढ़नी है अब, नहीं, ऐसी, ऐसे हालात नहीं है अभी देश में कि आपको सब कुछ छोड़ने के लिए सड़क छोड़कर सड़कों पर उतरना पड़े, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, प्रभु की कृपा से ऐसा नहीं है। लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूं, यदि आपने अभी सुना और उसके बाद कॉपी किताबों को बंद करके रख दिया तो फिर आप भूल जाएंगे। और जब हम भूल जाते हैं और हम तर्क नहीं होते तो हम क्या कहना शुरू कर देते हैं, आस्था पर चोट मत, चोट मत मारो हमारे। अरे हम एक तार्किक समाज हैं, हमारे भगवान ने भी तर्क किया था, हमारे भगवान ने भी अपने गुरुओं से प्रश्न किए हैं, तो फिर हमें तो चीजों को गहराई से समझने की जरूरत है। यद्यपि मैं जब भी ऐसी बात कहता हूं, अब तो खैर फिर भी आप जैसे जागरूक और विद्वान लोग हैं साथ में और जनता में भी जागरूकता आई है, लेकिन फिर भी लोग तुरंत लांछन लगाना शुरू कर देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। समाज में यदि प्रश्न उठता है तो उत्तर देना पड़ता है, इसलिए हर बात को गहराई से समझिएगा। और अगर ये उत्तर नहीं दिए जाते तो एक दौर ऐसा था इसी देश के अंदर जब भगवान राम को काल्पनिक बाकायदा घोषित कर दिया गया था, माननीय अदालत तक घोषित कर दिया गया था, फिक्टिशियस कैरेक्टर है, is a part of poetry only, he never existed. ऐसे में उस वक्त वो विद्वान सामने आए, मुट्ठी भर लोग थे जिन्होंने ये सिद्ध किया कि वो फिक्टिशियस कैरेक्टर नहीं है। अब सोचिए, हमें अपनी चीज़ों को जो इस सभ्यता को, इस संस्कृति को बिलोंग करती हैं, उन्हीं चीज़ों को प्राप्त करने के लिए, पुनर्प्राप्त करने के लिए लड़ना पड़ता है, कोर्ट जाना पड़ता है। क्यों? जनता जागरूक नहीं है।
और जागरूक नहीं है इसलिए कुछ लोग समाज को फाड़ देते हैं। याद है ना, अल्लामा इकबाल, लियाकत अली, रहमत अली, जिन्ना, बहुत सारे लोग नहीं थे ये, थोड़े से लोग थे, फाड़ दिया समाज को, बांट दिया देश को। और हमारी जो सभ्यता का ट्रेस है ये चला गया हमसे। मैं बात कर रहा हूं हड़प्पा की, सिंधु घाटी सभ्यता की। सिंधु घाटी वहीं है, चली गई हमारे हाथ से। आज हम ये नहीं कह सकते कि आज के जो पॉलिटिकल बाउंड्रीज है उसके भीतर सिंधु घाटी, आज हम नहीं कह सकते। कुछ हिस्से हमारे पास हैं अभी, उसी के आधार पर हम चीज़ों को तय कर रहे हैं। लेकिन ये तो आपको कहीं ना कहीं ये दुख होना चाहिए। इसलिए हम ये सारी चीज़ों का जो अध्ययन कर रहे हैं, एक वो पर्टिकुलर मोटिव है। मैं मैं हिस्ट्री टीचर नहीं हूँ और आप हिस्ट्री क्लास के स्टूडेंट्स नहीं हैं। हम देश के लिए चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। हड़प्पा सभ्यता की आज बात करेंगे, क्योंकि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्य इन्वेजन। एक वर्ड आने लगा मूल निवासी, एक वर्ड आ रहा है, एक सेंटेंस आ रहा है आर्यन द्रविड़ डिवाइड। इसके मूल में जाकर जब तक आप नहीं समझेंगे काम नहीं होगा, क्योंकि यदि आप किसी से कहते नहीं आर्य तो बाहर से नहीं आए तो यहीं से है, वो कहेगा प्रमाण दीजिए आप, इससे ज्यादा कुछ और नहीं होता है बोलने के लिए। इसलिए उसको बहुत गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। एक बार क्या हुआ पंजाब के अंदर, बड़ी विचित्र घटना है, लगभग डेढ़ सौ वर्ष पुरानी घटना है। पंजाब के अंदर रेलवे ट्रैक जब पड़ रहा था तो कुछ लोगों को ईंटें दिखी कुछ, और उनको लगा कि ये तो बहुत बढ़िया चीज है, इन ईंटों से ट्रैक आसानी से पड़ सकता है, जल्दी भी पड़ सकता है। तो उन्होंने वह ईंटें निकालकर उस ट्रैक में लगा दी। अचानक एक अंग्रेज इंजीनियर था, उसका दिमाग वहां पहुंचा, ध्यान गया, ये ईंटें तुम कहां से ला रहे हो, ये कुछ अलग सी ईंटें हैं। यही वो ईंटें थी हड़प्पा Mohenjo-Daro की। फिर इसकी रिपोर्टिंग की गई और उसके बाद इस पर काम शुरू किया गया। सामान्यतः बहुत सारे लोग कहते हैं 1921 से हड़प्पा आ, की खोज हुई ना, हड़प्पा के बारे में 1842 में पता चला है और उसके बाद प्लानिंग शुरू हुई है। 1921 में आ, आ, जो आ, क्या कहते हैं माधव माधव स्वरूप वत्स जी के सहयोग से एक्सकेवेशंस शुरू हुए, मैपिंग शुरू हुई, लेकिन 1842 से ही हमें इस सभ्यता के बारे में पता लगना शुरू हो गया था। यद्यपि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको 1921 ही लिखना पड़ेगा क्योंकि किताब में वही लिखा हुआ है, लेकिन असलियत यह है जो मैंने अभी आपको बताई। हड़प्पा सभ्यता को समझने से वैदिक सभ्यता को और आर्यन सभ्यता को, द्रविड़ सभ्यता को आप समझ जाएंगे। इसलिए इस बात को बहुत गहराई से आप लोग समझ रहे हैं ना, मतलब नींद वींद आने की तैयारी तो नहीं है, गंभीर बात है, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं। दुनिया की प्राचीनतम सभ्यता हड़प्पा सभ्यता है। हड़प्पा, Mohenjo-Daro, हड़प्पा उस स्थान का नाम था, इसलिए उसे हड़प्पा सिविलाइजेशन ही कहने लगे। और मरे हुए लोगों का टीला Mohenjo-Daro उसको कहने लगे। यह एक, एक टीला है, एक उस पर आकृति है बहुत बड़ी सी। मैं अगली बार आपको बहुत यूनिक फोटोग्राफ्स भी दिखाऊंगा, इस बार नहीं, इस बार आप सिंपली समझने की कोशिश कीजिए। अब यहां से डेटिंग की पॉलिटिक्स शुरू होती है। हड़प्पा सभ्यता निकली और उसे जो देखता जाता था वो हतप्रभ होता जाता था। और इसमें जो सबसे मजेदार पार्ट होगा, जिसको लेके आपके मन में जबरदस्त कौतूहल होना चाहिए, वो ये कि इतना बड़ा सिविलाइजेशन था, वो छोटा सा सिविलाइजेशन नहीं है। हड़प्पा और Mohenjo-Daro कोई जरा सा सिविलाइजेशन नहीं है, 10-20 किलोमीटर का सिविलाइजेशन नहीं है। वो मध्य भारत और यहां तक कि उसकी कुछ साइट मेरठ में, हरियाणा में भी निकली हैं। बड़ी बड़ी डिटेल से बात करूंगा क्योंकि बहुत लंबा विषय, इसलिए दो बार में इसको मैं लूंगा। इतनी बड़ी सभ्यता है इंडस वैली सिविलाइजेशन, बाकी के इधर के हम आ, उसकी बात ही नहीं कर रहे एरियाज की। इतनी बड़ी सिविलाइजेशन चली कहां गई? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है और इसमें बहुत सारी थ्योरीज हैं। जलवायु की थ्योरी है, बाढ़ की थ्योरी है, नहीं इसके इतर भी कुछ है। इतनी बड़ी सिविलाइजेशन कहां चली गई? यह आश्चर्य की बात है कि नहीं है? और समझ ही नहीं पा रहा कोई कि इतनी बड़ी सिविलाइजेशन कहां चली गई। लेकिन उसकी चर्चा बाद में, वो एंड ऑफ द फिल्म है, उसकी चर्चा बाद में, अभी तो बिगिनिंग ऑफ द फिल्म चलेगी। तो अब पॉलिटिक्स ऑफ डेटिंग शुरू होती है। अब आप कहेंगे पॉलिटिक्स ऑफ डेटिंग मींस, देखिए मिल एक ऐसा व्यक्ति है जो भारत से बहुत चिढ़ता है और भारत के बारे में उन्होंने बहुत अनर्गल लिखा। और मजे की बात क्या है कि उन्हें भारत का कोई एक्सपोजर नहीं था। और देखिए, भारत में एक वर्ग ऐसा है जो चीजों को जानना ही नहीं चाहता, जबरदस्ती इग्नोर करता है चीजों को। क्यों इग्नोर करता है? जिससे वो बुद्धिजीवी कहलाया जा सके, और इसके लिए उसको हिस्ट्री बदलने की कोशिश करता है। यहां पर जो लोग काम कर रहे थे भारत के अंदर, उन लोगों को यह बताना था सारी दुनिया को कि भारत के अंदर कुछ भी नहीं है, it is white man's burden. Bharat के पास कुछ कुछ नॉलेज ही नहीं है, भारत कुछ जानता ही नहीं है, ये तो आदिवासी वनवासी लोग हैं, सांप नचाते हैं, अंधविश्वासी लोग हैं, और इन्हें हमें कन्वर्ट करना है क्रिश्चियनिटी में, और उसके बाद इन्हें हमें सिविलाइज बनाना है। यह है वो पॉलिटिक्स। इसलिए यहां पर मिशनरीज एस्टैब्लिश हुई, और उन मिशनरीज ने, मैं ये नहीं कहता कि उनके हॉस्पिटल्स को मैं इग्नोर कर रहा हूं, उनके स्कूल्स को मैं इग्नोर कर रहा हूं, बिल्कुल नहीं इग्नोर कर रहा, और नो डाउट उसके लिए आ, मैं रिस्पेक्ट करता हूं उनकी, किसी के भी अच्छे कार्य की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, लेकिन बुरे कार्य को पॉइंट आउट भी करना चाहिए, क्योंकि ये मेरा सिविलाइजेशन का मामला था। उन्होंने लगातार कुछ ऐसी रिपोर्ट्स भेजी जो इंग्लैंड में बैठे हुए इंटेलेक्चुअल्स, जो ब्रिटिश इंटेलेक्चुअल्स थे या फिर जो कुछ जर्मन इंटेलेक्चुअल्स थे, उन्होंने भारत आए बिना उन मिशनरीज के बेसिस पे भारत का एक खाका खींच दिया, पुस्तकें छप गईं, और उसका नतीजा यह निकला कि हम लोग पूरी दुनिया में आलसी, व्यभिचारी, नशेड़ी, अंधविश्वासी लोग करके सिद्ध हो गए। बात आई है तो समझा रहा हूं। स्वामी जी, स्वामी विवेकानंद जी, आखिर क्या था कि वो विदेश गए? बहुत सारे लोग उनकी आलोचना करते हैं। जब तक दुनिया के पास आपके देश के प्रति आदर भाव नहीं होगा, आप शक्ति नहीं बन सकते। आज भी क्या करते हैं मोदी जी? नहीं करते ये, या मनमोहन सिंह जी ने नहीं किया ये, या राजीव गांधी जी ने नहीं किया, इंदिरा गांधी जी ने, किसने नहीं किया? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति विदेश क्यों जाते हैं? To muster the power. International relations के जो लोग हैं उसे समझ सकते हैं। वो पावर घर बैठ के नहीं मिलती है। आप विश्वगुरु हैं, हम विश्वगुरु थे, हम विश्वगुरु थे, ये कहने से किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता।
यह आपका शंख है, बजाते रहिए, किसी के कान पर जूं नहीं रेंगती। आपको बिजनेस लाना है, प्रधानमंत्री जाते हैं बाहर, सौ बार जाएंगे, दो सौ बार जाएंगे, जाना पड़ेगा। बिजनेस आए नहीं आए ये एक अलग मसला है, मैं मैं उसकी अभी बात ही नहीं कर रहा हूं। जब इकोनॉमी पे हम लोग चर्चा करेंगे तब उसकी बात करेंगे, लेकिन जाते हैं कि नहीं जाते हैं, कहीं अच्छे नतीजे आते हैं, कहीं बहुत बुरे नतीजे आते हैं, लेकिन हर दुनिया का, हर सरकार का अध्यक्ष, हर राष्ट्र अध्यक्ष जाता है कि नहीं जाता है। ये पूरी दुनिया की एक प्रैक्टिस है और उसी में हम अपने रिलेशंस को बिल्ड करते हैं। हम वहां जाकर या कोई भी दुनिया का राष्ट्र अध्यक्ष या उसकी सरकार का अध्यक्ष जब दूसरे देश जाता है तो एक बात जरूर करता है वहां पर कि हमारे आपके संबंध सदियों से हैं। क्यों कहते हैं ये? जिससे कि सपोर्ट मिले, करीब आए, जुड़े, या ये कहेंगे हमारी आपकी समस्याएं एक सी हैं, इसलिए हमें साथ मिलकर इन समस्याओं को दूर करना होगा। क्यों? एक साथ आना जरूरी है। साथ आने के लिए बहाने चाहिए होते हैं, कुछ शब्द चाहिए होते हैं, कुछ भाव का प्रदर्शन करना पड़ता है, तब साथ आते हैं। तो यही करना पड़ा हमें उस वक्त। बहुत सारे लोग कुछ भी गहराई से समझे बिना क्रिटिसाइज करते हैं चीजों को। ऐसा समाज विश्वगुरु बनने की जब कल्पना करता है तो मुझे बड़ी हंसी आती है, सच में हंसी आती है। ऐसे ना बनता कोई विश्वगुरु। आप क्या थे ये दुनिया को बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। आप अपने आप को प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज है। मैं आप लोगों से कह रहा हूं, जो यूथ है खास तौर से, उससे कह रहा हूं कि अपना एक्सपेंशन करो, अपने को फैलाने की कोशिश करो, अपनी नॉलेज का दायरा बढ़ाओ, अपने सिस्टम्स को समझने की कोशिश करो, नहीं तो ऐसी पिक्चरें बनती रहेंगी और हिंदुओं के, सनातनियों के सिस्टम पर कुठाराघात होता रहेगा, इसकी जड़ों को काटा जाएगा, इसमें दीमक डाली जाएगी, फिर उसके बाद आपका वट वृक्ष बढ़ बढ़ा के एक दिन गिर पड़ेगा। इंग्लैंड में बैठे हुए इंटेलेक्चुअल्स यही कर रहे थे और उन्होंने ये थियरी गढ़ी और इसके लिए स्वामी जी पूरी दुनिया में जाकर ये बता रहे हैं हम कौन हैं। ग्यारह सितंबर वाला भाषण सुनिएगा, पांच मिनट निकाल कर पढ़िएगा। जो सामान्यतः नेट पे कहा जाता है कि this is his original voice, ऐसा नहीं है, लेकिन खैर कुछ भी है, आप उसे सुन लीजिए या पढ़ लीजिए। उसमें क्या है बेसिकली यही है ना, we did this, we did this, we did this. और यहां तक उन्होंने कह दिया है कि we provided shelters to other civilizations. क्यों कहा? बात बड़ी होनी चाहिए भारत की।
और यही एक पॉलिटिक्स होती है कि किसी भी देश का कद छोटा करो। किसी भी देश का कद कैसे छोटा होगा? जब उसका इतिहास छोटा कर दोगे। उसके बाद ये दिखाओ तुम कुछ नहीं, हम तुम पे दया कर रहे हैं, और हम विनीत भाव से उसकी दया को स्वीकारने के आदी होते चले जाएंगे। यही कहलाती है गुलाम मानसिकता, जो आज तक है, हमारी पॉलिसीज में दिखाई देती है, आज भी दिखाई देती है चौहत्तर साल बाद। इंडिपेंडेंट थिंकिंग आज भी नहीं हो पाई है, घरों में भी, स्कूल्स में भी नहीं हो पाई, सिलेबस में भी नहीं हो पाई। अब ये देखिए, दुश्मन की भी कहीं तारीफ करनी चाहिए। तो मिल ने और बाकी लोगों ने ये पूरा एक नैरेटिव गढ़ा भारत के बारे में। और ये किस पे था? मिशनरीज के रिपोर्ट्स पर। मिशनरीज को क्या जरूरत थी? Religion and politics go hand in hand in all the civilizations of the earth. Bharat का धर्म और दुनिया का रिलीजन ये अलग अलग फिनोमिना है। आपको लग रहा होगा मैं विषय से बहुत हट के बात कर रहा हूं, बिल्कुल नहीं हट रहा हूं। गहराइयों को समझना तो पड़ेगा इसके लिए। इर्द गिर्द अगर आप पेड़ को समझना चाहते हैं तो पेड़ की शाखाओं को भी समझना पड़ेगा। इसलिए जो इधर उधर की कुछ खास बातें हैं, इसे समाहित किए बिना, इसे समझे बिना आप मूल विषय को नहीं समझ सकते। तो ये पॉलिटिक्स ऑफ डेटिंग क्या है? अरे आप अभी के ही हैं, ये जो आपकी पुस्तकें कह रहे हैं ना कि आप पांच हजार, दस हजार, बीस हजार, अरे कुछ नहीं, आपको कुछ नहीं पता था, आप तो जंगलों में घूमते थे, दाढ़ी बनाना नहीं आता था, अभी के ही हो आप, अभी के ही। हम लोगों ने विश्वास किया, इस पे किताबें लिखी हमारे हिस्टोरियंस ने, और हमारी कई जनरेशंस ने वही किताबें पढ़ी। समाज की जनरेशन बीस साल की होती है, घर की जनरेशन की तरह नहीं है। साल दर साल वही किताबें हम पढ़ते चले गए। अरे अभी के हम, अभी के। वो कहेगा कि आप कोई ट्रेसेस ही नहीं मिले आपके पुराने होने के। हाँ, क्यों नहीं ढूंढे भाई ट्रेसेस? रोक रहे हैं क्या हम? ढूंढिए, आप हिस्टोरियन हैं, आप आर्कियोलॉजिस्ट हैं, हम आपको पैसा दे रहे हैं अपने टैक्स का, आप यूनिवर्सिटीज में हैं, ढूंढिए, सिविलाइजेशंस की खोज कीजिए और जो सिविलाइजेशंस की खोज हुई है उसे सामने लाइए। और वो सिविलाइजेशन 1800 साल कहता है, पहले 1200 साल कहता है, फिर 1800 साल कहता है, फिर मुलर वगैरह ये सब लोग बीच में आते हैं। हालांकि वहां पर भी इंटेलेक्चुअल्स के बीच में झगड़ा है। मिल एक बात कह रहे हैं, मुलर दूसरी बात कह रहे हैं, स्मिथ दूसरी बात कह रहे हैं। 1200, 1800, 2300, 3300 होते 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 5000 साल तक आ गए।
अब आईआईटी के कुछ प्रोफेसर्स ने काम करना शुरू किया खड़गपुर के, और उन्होंने नेचर करके एक मैगजीन में अपनी रिपोर्ट्स छापी और उसके अनुसार, वो भी कोई सामान्य लोग तो नहीं है ना, असाधारण दिमाग वाले लोग होंगे वो भी। तो हम मिल की रिस्पेक्ट क्यों करें, हम अपने लोगों की रिस्पेक्ट क्यों ना करें? उन्होंने झूठ क्यों लिखा होगा? एविडेंसेस दे रहे हैं वो भी, और ये सारे एविडेंसेस देके वो कह रहे हैं कि ये बहुत सारी चीजें 6000 साल पुरानी, आज से नहीं, कॉमन एरा से, यानी आज के हिसाब से दो हजार इक्कीस सौ साल और जोड़ दीजिए, 8000 साल पुरानी। और यही नहीं रुक रहे हैं, वो ये भी कह रहे हैं कि ये 10 तक हो सकती है। उसके बाद कुछ और रिसर्चेज हुई हैं, विदेशों में भी रिसर्चेज हुई हैं, वो भी इस बात को स्वीकार थोड़ा थोड़ा सा करने लगी, ज्यादा तो नहीं करेंगे अभी, थोड़ा थोड़ा सा स्वीकार कर रहे हैं कि हो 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 ये तो है भाई। अब देखिए मैं ये बात क्यों उठा रहा हूं, मेरे उठाने का एंगल अलग है, आप में से जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनका एंगल अलग हो सकता है, जो इस कोर्स से कुछ अर्न करना चाहते हैं नौकरी वगैरह, उनके लिए एक एंगल अलग हो सकता है, जो करना चाहते हैं उनके लिए एंगल अलग हो सकता है, लेकिन मेरे लिए इसका एंगल है देशभक्ति, देश को समझने की कोशिश। रामचंद्र जी 5114, श्री कृष्ण का 5247वां जन्मदिन अभी हमने बनाया, श्री रामचंद्र जी 7000, यानी जब श्री राम और श्री कृष्ण हैं तब ये सभ्यता है। महेंद्रगढ़ है। हम जिन्ना को मुक्त कर देते हैं कि बलोचिस्तान पर जो महेंद्रगढ़ था कब्जा किसने किया? मार्च 48। हमारी सारी सभ्यता का केंद्र तो वहां जाके रुक गया, और इसीलिए हमने चीजों को, हम चीजों को समझ भी नहीं पाए। जैसे हड़प्पा सभ्यता में ब्रह्मा, विष्णु, महेश और पुरंदर, ये चार प्रमुख ऐसी प्रतिमाएं मिली हैं जिसकी लोग पूजा कर रहे हैं। तो ये ब्रह्मा, विष्णु, महेश, पुरंदर कौन? इंद्र, जो किले ढा रहा है।
जो नगर ढहा रहा है। तो श्री कृष्ण भी एक केंद्र की बात कर रहे हैं। दरअसल कुछ कहानियां कथाएं ऐसी जोड़ दी हैं, उसमें चमत्कार लिख दिए हैं, कुछ व्रत पर्वों पे कुछ पुस्तकें लिख दी गई, उनको पढ़ो भैया, और उनको पढ़ने के बाद आप इधर उधर सोचो। अब आप उनको ध्यान से पढ़ो, आपको लगेगा कि ये क्या लिखा है। ऐसे पढ़ जाओगे भक्ति भाव से तो अलग बात है, ऐसे पढ़ो तो आपको समझ में ये ये कौन सी कहानी है भाई, ये कब की कहानी लिख दी। और इसीलिए मैं बार बार कहता हूं भक्त समाज से कि शिव जी जिस जो बात कहते हैं वो नहीं मानते आप, राम जी जो बात कहते हैं वो नहीं मानते आप, कृष्ण जी जो बात कहते हैं वो नहीं मानते आप। भक्ति काहे की कर रहे हो फिर? अपने डर की कर रहे हो क्या? पत्थर की मूर्ति की भक्ति कर रहे हो क्या? उसमें जो भगवान है उनकी भक्ति करनी थी, और जो भगवान ने कहा वो मानना था ना। भगवान कह रहे हैं मुझे लड्डू नहीं पसंद, फॉर एग्जाम्पल, ना ना पसंद है तुम्हें, तुम्हें पसंद है, खाने मुझे है ना, इसलिए भगवान को लड्डू का भोग लगा दिया। तो ये डिस्टॉर्शन हो रहा है। अगर इसी डिस्टॉर्शन को हम लोग थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे, धर्म भी और सभ्यता भी दोनों स्पष्ट हो जाएंगी। तो ब्रह्मा विष्णु महेश ये वहां हैं। एक योगी का चित्र बार बार हड़प्पा में आ रहा है, इर्द गिर्द उसके बहुत सारे जीव जंतु हैं और तीन नेत्र हैं। और अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जो शिव पूजा है या शिव भक्ति है वह सिंधु से उत्तर की ओर आई है। जब आप इसको अप्रोच से लेकर चलेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा, रहस्य खुलेंगे, भक्ति के भी रहस्य खुलेंगे और सभ्यता के भी खुलेंगे। आखिर वो कहां गए? इतनी बड़ी पॉपुलेशन, और अभी मैं बताऊंगा कि वह कितने उन्नत थे, इतनी बड़ी पॉपुलेशन, इतने उन्नत लोग एकदम गायब हो जाएंगे क्या? हो भी सकते हैं एकदम गायब। हो सकता है इनका कोई ब्रह्मांड के अन्य ग्रह से संबंध हो। इतने गजब के स्ट्रक्चर्स इन्होंने बनाए हैं, कैसे बन गए होंगे उस वक्त में? पांच हजार, छह हजार, सात हजार, आठ हजार साल तक ये सभ्यता जा रही है। और देखिए इस सभ्यता में एक बड़ी खास चीज, जो पश्चिम है ये ऊंचा है, जो पूर्व है वह नीचा है। पूरी सभ्यता का एक स्ट्रक्चर है। दूसरी बात, पक्की ईंटें हैं, पक्की ईंटें हैं और ईंटें बाकायदा जोड़ी गई हैं जैसे आज जोड़ी जाती हैं। अब ये मत कह दिया अरे आज ही के होंगे, वो लग रहा है आपको पुराना, डेटिंग हुई है।
एज ऑन डेट जो मेरे पास नॉलेज होगी, हाँ कल को नॉलेज बदल जाए, कोई उसमें नई चीज आ जाए तो मैं भी बदल जाऊंगा, लेकिन जो मैं आपसे बात कर रहा हूं कन्विक्शन से बात कर रहा हूं। तो पक्की ईंटें हैं जिनसे भवन बनते हैं, भवन के पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है, आज के मोहल्लों से बेहतर स्थिति में बनाया हुआ वह स्थान है। और सुनो, अग्निकुंड मिले हैं, यानी यज्ञ होता था उस समय, हवन होता था उस समय। कुछ चीजें हैं जो समझ में नहीं आई हैं, कारण ये कि वो भाषा हम अभी तक नहीं समझ पाए हैं। ब्राह्मी, खरोष्ठी या अन्य भाषाएं भी भारत में रही हैं संस्कृत के इत-, इतर। ऐसा नहीं है कि संस्कृत ही एक भाषा थी बस, संस्कृत में भी भेद रहे हैं, तो वो भाषाएं रही हैं, अभी हम उनको समझ नहीं पाए हैं। और जिस दिन ये समझ जाएंगे, आप समझिए बहुत बड़े रहस्य खुलेंगे, बहुत बहुत बड़े, ना केवल हड़प्पा Mohenjo-Daro के बल्कि उत्तर भारत की भी सभ्यता के बहुत बड़े रहस्य खुल जाएंगे। और देखिए कैसा घर बना रहे हैं, चारों तरफ कमरे हैं, बीच में आंगन है। हड़प्पा सभ्यता पांच छह हजार साल पहले ऐसे घर बन रहे हैं। न्यूनतम भी लेके चलते हैं तो भी बीसीई से 1800 साल पुरानी बात है, यानी उतना भी लेके चल तो लगभग 4000 साल तो वैसे ही हो जाते हैं। चलो तीन मान लो, ठीक ठीक लगा लेते हैं, अगर मिल होता तो मुझसे यही कहता, या मैक्स मुलर होता तो, मैक्स मुलर ने तो खुद 3 बार अपनी डेट्स चेंज की हैं। ऐसे घर उन्होंने बनाए हैं। ये जो स्ट्रक्चर्स मिले हैं, इन स्ट्रक्चर्स साढ़े चार हजार से पांच हजार साल पुराने डेटिंग हुई है, इसकी डेटिंग हुई है, ऐसे ही नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं। ये स्ट्रक्चर्स इतने पुराने हैं जिसमें पक्की ईंट है, जिसमें अग्निकुंड है और स्ट्रक्चर्ड ऐसी, ऐसा समझ लीजिए जैसे जो रिसर्चर्स कहते हैं उनके आधार पर मैं कह रहा हूं कि वो ये मानते हैं कि ये स्कूल्स हैं, बीच में बड़ा सा आंगन है। नगर का जो स्टैब्लिशमेंट है वह आज के बहुत सारे भारत में आज आधुनिक नगर जो बसे हुए हैं, लगभग मैं कहूंगा तो 60% नगरों से बेहतर नगरीय व्यवस्था उस वक्त है।
स्ट्रक्चर्ड है, पक्की रोड, कहीं ना छोटी हो रही है ना चौड़ी हो रही है, पक्की रोड, जैसे उस समय की जो पक्की रोड है उसके वैसे डिस्टेंस, रोड से डिस्टेंस पर घर बने हैं और कहीं कूड़ा नहीं निकलता। सफाई का यह आलम रहा है। पूरा नगर एक चौराहे पर, एक चौराहे से दूसरे चौराहे पर, दूसरे से तीसरे, ऐसे बसता है, यानी कहीं भी आना जाना सरल है। कुछ विशेष कुंड हैं जिसमें उस समय पानी भरने की और पानी निकालने की व्यवस्था है। तीन सिस्टम की नालियां हैं, तीन सिस्टम्स की, घर की नाली, मोहल्ले की नाली, शहर का नाला। और उस वक्त गटर सिस्टम है, गटर सिस्टम। ऐसे ही मत समझिए आप भारत को। घर का कूड़ा न बाहर की नाली में, बाहर, और ये ढकी हुई है, बाहर की नाली नाले में, और वहां गटर्स बने हुए हैं। ये रिसर्चेस के बेसिस पे आपको बता रहा हूं, जो मेरा अध्ययन है उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूं। और निश्चित ही फिर वो नदियों में कहीं जाकर किस तरीके से वो मिलती होगी। ये सिस्टम वहां पर चल रहा है। मेन होल, मैं कभी सोचता हूं उसको मेन होल ही तो बोलेंगे, मेन होल बने हुए हैं, पूरा gutter system, main hole system, इतनी पुरानी सभ्यता में। और यही चीज अंग्रेजों को परेशान करती है कि अगर हमने इस सभ्यता के बारे में दुनिया को बताना शुरू कर दिया तो हमारे को तो कोई पूछेगा ही नहीं भाई, ऑब्वियसली, क्योंकि वो सभ्यता तो सत्रहवीं से सत्रहवीं शताब्दी से शुरू होती थी। रोनो, रोमन एम्पायर ने जब इंग्लैंड को खाली किया है तब उसके इंडिपेंडेंट स्टेट शुरू, स्टेटस शुरू हुई है। वो कहेंगे कि ये बेबीलोन, मेसोपोटामिया, इन सबसे ज्यादा पावरफुल और साइंटिफिक सिविलाइजेशन, हमें कौन पूछेगा? इसलिए उसने इसे डिमीन करना शुरू कर दिया। लिपिक होते हैं, लिपिक का एक्चुअल अर्थ क्या है? लिखने वाला, क्लर्क्स जिसको अभी हम बोलते हैं।
वो मोहरे बनाते हैं, मोहरे, और हो सकता है इसका विपणन में यानी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में उसका इस्तेमाल होता हो। अब उसके बारे में कुछ कहीं कोई ऐसा पक्का सबूत तो नहीं मिला है। और उसके ऊपर एक बहुत प्रोमिनेंट साइन मिला है। वो बहुत प्रोमिनेंट साइन क्या है? स्वास्तिक। ये स्वास्तिक कहीं जर्मन से भी मेल खा रहा है। हमारे यहाँ की बहुत सारी गुफाएं, खासतौर से जो दंडकारण्य की बहुत सारी गुफाएं हैं, क्योंकि ये ये सभ्यता उससे जुड़ रही है, तो वो गुफाओं के अंदर जो पिक्चर्स बनी हुई हैं वो इटली की गुफाओं में भी मिलती हैं। यानी कितना बड़ा कनेक्शन है हमारा। शिल्पकार होते हैं उस समय, खिलौने बनाए मिले हैं, खुदाई में खिलौने मिले, बच्चों के खेलने की चीजें मिली हैं। यानी बच्चे खिलौनों से खेलते थे। बाट मिले, बाट तराजू से तोलकर सामान बेचा जाता था, तराजू और बाट मिले हैं। मिट्टी के बर्तन मिले हैं और उन बर्तनों पर जो चित्रकारी है उससे उस समय की सभ्यता का अंदाजा लग रहा है। चाक से बनाए जा रहे हैं बर्तन। गेहूं पीसने या जौ पीसने वाली चक्की, ये चक्की मिली है, यानी लोग ये चक्कियों से आटा बनाते थे और उसका भोजन करते थे। और उस वक्त भोजन में धान था, तिल था, मटर थी, जौ था। यानी श्री कृष्ण और श्री राम के समय में भी ये था। मेरे राम वाली सीरीज जो आप कभी मेरे YouTube channel पर पड़ी हुई है वो सीरीज भैया देखना उसे कभी प्लीज। चौदह एपिसोड्स हैं, ज्यादा परेशान नहीं करूंगा। आप उसमें देखना, उसमें दो प्रकार के धान का वर्णन किया गया है ramayan काल में। पढ़िए जरा इन चीजों को, तब तब भारत पर भी आपका विश्वास बढ़ेगा और भगवान पर भी विश्वास बढ़ेगा। कुछ शक्तियों के बारे में तब आपकी उत्कंठा होगी, फिर ये शक्तियां क्या हैं बताऊंगा, वो मैं आपको बताना चाहता हूं।
तब इतिहास अध्यात्म से, अध्यात्म समाज से, समाज अर्थव्यवस्था से, अर्थव्यवस्था पुनः इतिहास से, कैसे ये सारी चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। और ये चीजें उन लोगों को जो ये फिल्म बनाते हैं ना, इनको जरूर पता होनी चाहिए। ये चीजें उन लोगों को जरूर पढ़ाइए जो लोग ये सीरियल बनाते हैं, तो कुछ भी कुछ भी बनाते हैं और हम लोग घंटी बजाकर, दीपक जलाकर, आरती उतारकर भक्ति भाव से इन्हें देखते हैं, या फिर उनकी बनाई हुई फिल्म्स को सोशल, क्या उसको सोशल रिफॉर्म्स के नाम पर वह सनातन संस्कृति पर हमला बोलते हैं। जैसे दुनिया की किसी और संस्कृति में कोई बुराई कभी नहीं रही, सारी बुराइयां सनातन संस्कृति में है। अरे बेवकूफों, सारी अच्छाइयां सनातन संस्कृति में है, बाकियों ने बुराइयां पैदा की, उन्होंने वही बुराइयां देखी और आप किसी खास एजेंडा से उन्हीं बुराइयों को हाईलाइट करके पिक्चर बना के पैसा बटोरते हैं। आप कोई सोशल रिफॉर्मर्स नहीं है। लेकिन यह बात युवा कहेगा क्यों? उसको तो पता ही नहीं क्या हो रहा है। और इसीलिए ये चीजें आपको बहुत गहराई से समझने की जरूरत है। एक, एक विचारधारा अलग है। देखिए लेफ्ट को, मैं ऐसा नहीं लेफ्ट का कोई बहुत विरोधी हूं, मार्क्स पढ़ा है मैंने और मार्क्स की बहुत सारी बातें हैं जिसे, जिससे कोई भी सहमत होगा, लेकिन एक, एक खास लेफ्ट में भी एक खास किस्म का वर्ग है। वो वर्ग केवल मटेरियलिज्म के बारे में जानता है। यह वर्ग हीगल से शुरू होता है, लेकिन हीगल का फिर भी एक डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म है। उसके बाद ये जो, अ, मार्क्स से जो मटेरियलिज्म शुरू होता है, उसके बाद जो उसमें रिविजनिज्म होता है, म-, स्टालिन का, लेनिन का, रोजा लक्जमबर्ग का, ये जो रिविजनिज्म होता है, या उसके बाद जो माओ का, माओ का रिविजन होता है, ये जो, ये जो मार्क्सिज्म में जो रिविजनिस्ट थियरीज हैं, इन रिविजनिस्ट ने सारे तर्क खत्म कर दिए और उन्होंने मटेरियल बेस्ड ही रखा हर चीज को, यानी वो सोच ही नहीं पा रहे हैं, हर चीज भय भक्ति भगवान, इसको नकार रहे हैं, उसको समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि emotions play the pivotal role in the development of mankind. केवल फाइनेंस ही नहीं होता है, केवल अर्थव्यवस्था ही सब कुछ नहीं होती है, वो बहुत कुछ है, लेकिन वो उससे ज्यादा बाहर नहीं सोचते। इसीलिए उनके लिए जितने एक्सोडस हुए, जितने लोग गए हैं, जितने लोग आए हैं, वो सब एक ही कारण से गए हैं, एक ही कारण से आए हैं, और वह क्या है? व्यापार। इससे बाहर नहीं सोच सकते। क्या आप अपने रिश्तेदार के यहां जाते हैं और, अ, वहां का माहौल देखकर वहीं बसने की सोचने लगते हैं कि केवल व्यापार इसके पीछे रीजन है?
नहीं, predominantly emotions are the reason behind this settlement. ऐसे बहुत सारे सेटलमेंट हुए हैं, साधुओं के बहुत सारे सेटलमेंट हुए हैं, भक्तों के बहुत सारे सेटलमेंट हुए हैं, जो नॉर्थ ईस्ट से वृंदावन आकर रह रहे हैं और वहीं के हो गए। हरिद्वार जाकर बस गए, वहीं के हो गए, पीढ़ियां वहीं, जबकि वहां नहीं है। महाराष्ट्र के ज्योतिषी जोशी होकर वह उत्तराखंड में सेटल हो गए। ऐसे कितने लोग हैं जो लुम्बिनी और लुम्बिनी से आपके जिसको आज हम बिहार कहते हैं, मगध, इस एरिया से चले कश्मीर पहुंच गए, वहीं के होकर रह गए। कितने ऐसे लोग हैं। बुद्धिज्म को स्प्रेड करने के लिए पहुंचे बामियान, वहीं के होकर रह गए। बुद्धिज्म को स्प्रेड करने पहुंचे श्रीलंका, वहीं हो गए, पीढ़ियां निकल गई, आज श्रीलंका ही उनका देश है। कितने लोग हैं, कितने अंग्रेज ऐसे हैं जो वापस नहीं गए। मार्क टुली जैसे बहुत सारे लोग हैं जो वापस नहीं गए, यही है, आज भी हैं ऐसे अनेक परिवार हैं। कितने पारसीज हैं नहीं गए, उन्हें इसी देश इसी सरजमीन से प्यार हो गया, वो यहीं सेटल हो गए। Is economy the only reason? No, emotions. तो उनका एक, एक सोचने का तरीका केवल और केवल मटेरियलिज्म तक ही सीमित रहता है। इसलिए वो जो बाकी फैक्टर्स हैं जो ओरिएंटल कंट्रीज में है, जो वेस्टर्न कंट्रीज में नहीं है, oriental countries people are dominated more by their emotions. हमारी सोच अलग है, हमारी भाषा अलग है, बोलने का तरीका अलग है, हम, हम इमोशनल बींग्स हैं। जहां पर मशीनें ज्यादा होती हैं वहां इमोशंस कम होते हैं, जहां पर कृषि ज्यादा होती है इमोशन ज्यादा होते हैं। हमें जीव जंतु से इतना प्यार है कि उसको भी यूं करके गले लगाते हैं और पूज लेते हैं। आप इसकी मजाक नहीं उड़ा सकते। और ये जो आ, आ, दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है, जो इंडियन स्कूल ऑफ थॉट मैं कहूंगा, जो इंडियन इमोशन से गवर्न होता है, तो अगर ये वाला स्कूल ऑफ थॉट तर्क को अपने साथ जोड़ ले तो बेस्ट रिजल्ट दे सकता है। लेकिन यहां समस्या क्या होती है, जो इंडियन स्कूल ऑफ थॉट है वो केवल इमोशंस की बात करता है और कोई बात ही नहीं कर। सब कुछ चमत्कार होगा, एक दिन भगवान जी आ जाएंगे तो वो ये कर देंगे, तो वो ये कर देंगे, मैं तो बैठा हूं आराम से। ये एक जो थॉट है, यह जरा सी बात है और लगे टस हुए बहाने।
ये गुलामी की तरफ ले जाता है। और जो बहुत तेज तर्रार लोग होते हैं वो एक्सप्लॉइट कर जाते हैं, कोई किसी तरीके से एक्सप्लॉइट कर ले जाता है, कोई किसी तरीके से एक्सप्लॉइट कर ले जाता है। तो हम हम इमोशनल लोग हैं, आज भी इमोशनल हैं। तो ये जो सभ्यता है इसको देखने का एक तरीका है मटेरियल मटीरियलिज्म। ये मटीरियलिज्म जो है ये एक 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 छोटा व्यू देता है, केज्ड व्यू मैं उसको कहता हूं। उसमें आर्ग्यूमेंट्स की बहुत ज्यादा गुंजाइश नहीं है। और जो दूसरा है उसमें भी आर्ग्यूमेंट्स की गुंजाइश नहीं है, जो इमोशनल व्यू है। इन दोनों का जो मिक्स है वो बेस्ट है। ऐसे बहुत सारे लोग हुए हैं जिन्होंने हिस्ट्री पर से लिखी है, उसमें कोई तोड़ने मरोड़ने की कोशिश नहीं की है, उसको कोई इधर से उधर और उधर से इधर करने की कोशिश नहीं की है। उन लोगों की वजह से हमें हिस्ट्री ज़्यादा पता लगी। और ऐसे लोग सौभाग्य से ब्रिटेन में थे और उन्होंने काउंटर किया मिल और उसके स्कूल को काउंटर किया, जिसकी वजह से हमें ये हिस्ट्री समझ में आई है। एक और चीज़ है, गाय, भेड़, बकरियां ये पाली जाती थी। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि गाय उस समय पूजनीय नहीं थी, बैल पूजनीय था। देखिए, पहली बात तो ऐसा नहीं है कि बैल पूजनीय हो और बैल की जो माँ है वो पूजनीय ना हो। गाय उस वक्त भी पूजनीय है। और एक चीज मैं आपको और बताना चाहता हूं लगे हाथ, यद्यपि इस पर मैं कभी बहुत विस्तार से चर्चा करूंगा, मैं आपको कंपैरेटिव सिविलाइजेशंस बताना चाहता हूं कि बेबीलोन, मेसोपोटामिया, भारत, चीन, इनमें क्या संबंध रहे हैं। मिल तो चीन के भी बहुत खिलाफ था, जैसे भारत के बारे में उल्टा सीधा लिखता है, भारत आए बिना, भारत देखे बिना, भारतीयों से मिले बिना, ऐसी चीन के बारे में भी लिखता है, क्योंकि उससे भी उसे खतरा है। खैर, तो ये जो गाय है ये पूजनीय है उस वक्त भी, यद्यपि मोहरों में नहीं मिली है, लेकिन कुछ आकृतियां ऐसी हैं जो लगता है गाय है। गाय भी होती थी, भेड़ होती थी, बकरियां होती थी और उनको चराया जाता था, चराने के लिए बन जाया जाता था। और लगभग ये सिस्टम गुजरात, राजस्थान, सिंध प्रदेश में आज भी है।
भैंस का जिक्र कहीं नहीं आया है, भैंसों का जिक्र नहीं आया है, लेकिन ये, ये सारे पशु होते थे। घोड़े का भी जिक्र आया है, घोड़े का भी वहां पर दांतों के अवशेष मिले हैं, घोड़े के दांत मिले, जिससे ये पता चलता है कि घोड़े थे, उस सभ्यता में भी घोड़े थे। लोग इसी बेसिस पे कहते हैं, ये मैं इसलिए बताना ज़रूरी समझता हूँ क्योंकि जब आप ये पढ़ेंगे तो बहुत सारे लोग बताएंगे इसीलिए भारत के लोग आर्य नहीं हैं क्योंकि ये नहीं था, ये नहीं था, ये नहीं था, ये नहीं था। जब आप लोग हड़प्पा सभ्यता को, Mohenjo-Daro सभ्यता को बहुत गहराई से समझ जाएंगे तो आप उन लोगों को बता सकते हैं ये भी था, ये भी था, ये भी था, इसलिए वो आगे की बात है। तो हमें इस तरीके से इस सभ्यता के में क्या खाया जाता है, क्या पाला जाता था, किस तरीके से वहाँ की इकोनॉमी थी, वहाँ बाजार लगते थे, हाट लगती थी और शहर में उसकी अलग जगह हुआ करती थी। आज तो है ना, कहीं भी लगा दो, और पता नहीं क्यों पुलिस वाले भी कहते नहीं हैं। तो वहाँ ये नहीं था, एक स्थान विशेष होता था, वहाँ पर हाट भी लगती थी, वहाँ पर शहर में कोई शहर के फंक्शंस भी वहीं मनाए जाते थे। ये सप्रमाण बात कह रहा हूँ। ऐसे स्ट्रक्चर्स मिले, मैं तो बताया ना, कोई छोटी सभ्यता नहीं, ये बहुत बड़ी सभ्यता है। अब दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस सभ्यता में एक बड़ी फुल फ्लेजेड इकोनॉमी है और उस इकोनॉमी में क्या है, कुछ हम ले रहे हैं, कुछ हम दे रहे हैं, अनाज हम दे रहे हैं, बीड्स। और जो Mohenjo-Daro में एक स्त्री इस तरीके से खड़ी हुई दिखाई देती है, इस तरीके से, आप कभी उसे गौर से देखिएगा, वो जो चूड़ियां पहन रही है, आज भी गुजराती और राजस्थानी बहनें वो चूड़ियां पहनती हैं, यहां तक कि आज भी 4000 साल पुरानी परंपरा आज भी चली आ रही है। दुनिया में ऐसा देश नहीं मिलेगा। लोग अपने खान पान, भाषा, वस्त्र सब भूल गए, हम नहीं।
तो आप देखिएगा वो वो चूड़े यहां भी हैं, बेंदे, बीड्स की मालाएं जो आज पहनते हैं, जो दुनिया में आज भी जब भारत की वो बेची जाती हैं इंपॉर्टेंट चीजें, उसमें वो बीड्स की मालाएं बेची जाती हैं। विदेशी महिलाएं जब भारत आती हैं तो बड़े शौक से उसे खरीदती हैं। दिल्ली में जनपथ में वो मार्केट है पूरी जिसमें बीड्स की, ये उस वक्त खुदाई में मिली है, यानी उस वक्त ये बनाई जाती थी और ये बेची जाती थी। <laughs> पांच हजार साल पहले श्री राम के समय में ये सब था। ये, ये इन सभ्यताओं को समझिए तो श्री राम श्री कृष्ण समझ, श्री कृष्ण इसी सभ्यता का हिस्सा था या ये सभ्यता श्री कृष्ण का हिस्सा थी, क्योंकि श्री कृष्ण उस वक्त उस इलाके में रह रहे थे जिस इलाके से Harappa सभ्यता का मेजर ट्रेड होता था। कर्नाटक से, गुजरात से, राजस्थान से तांबा और सोना जाता था Harappa में, और वहां पर ये जेवरात बनाते थे और वो जेवरात कहां बिकते थे? मेसोपोटामिया, बेबीलोन, यानी इराक, ईरान, टर्की, इजिप्ट, इस इलाके में हम लोग ट्रेडिंग करते थे। और एक बात और सुनिए बहुत ध्यान से, और वो सारे लोग को आपने ये उत्तर देना है जो लोग ये कहते हैं गाय भारत में पहले ऐसे नहीं थी। ऋग्वेद के प्रथम मंडल के बाद गाय पूजनीय होती है, एकदम नहीं होती है, लेकिन Harappa में गाय की बड़ी कीमत थी और यहीं से सीखा गौपालन, और ये इजिप्ट तक गया और इजिप्ट में भी गाय को देवता ही माना गया हेथर नाम से। हेथर गॉड जो बेसिकली है वो क्या है? गौ देवता, जिसे श्री कृष्ण गौ देवता कहते हैं। आज हम माता कहते हैं, लेकिन श्री कृष्ण के समय तक भी यह गौ देवता है। Harappa में भी यह उतनी ही पूजनीय है। यद्यपि सील पर वृषभ है, बैल है, क्यों? वो खेती कर रहा है। लेकिन अगर वृषभ इतना महत्वपूर्ण है तो वृषभ की मां नहीं होगी क्या? और जो उनके दांत रहन सहन है उसमें ये कंक्लूड आप कर सकते हैं कि वहां मांसाहार बहुत प्रचलित नहीं है।
वहां खेती हो रही है और अन्न ज्यादा प्रचलित है। हालांकि इसमें हो सकता है कोई परिवर्तन आ जाए, जब कल कोई नई रिसर्च आएगी, ऑथेंटिक रिसर्च आएगी, तो हमें वही बात कहनी पड़ेगी, लेकिन एज ऑन डेट जो हमें पता है हम वो बात कह रहे हैं। ज्ञान की कोई सीमा तो होती नहीं। There is no last day when last knowledge was would be distributed. तो ये ये पूरा जो ट्रेडिंग है, अब आप सोच लीजिए उस वक्त में ईरान, इराक, इजिप्ट, यहां से हमारी ट्रेडिंग होती है। इतना डेवलप्ड एरिया है ये। और यहीं से अब आपको समझ में आना शुरू हो गया होगा। और एक चीज और बताऊं, ये सामान्य ट्रेडिंग एरिया नहीं है, बेहद हरा भरा ट्रेडिंग एरिया है, हरा भरा लैंड है वो पूरा। अब आप कहेंगे कहां तो रेत ही रेत है। अरे आज रेत है ना, आज रेत है, उस वक्त रेत नहीं है। आज तो क्या हालत है, 20,000 स्क्वायर किलोमीटर में कच्छ में नमक ही नमक पड़ा हुआ है। लेकिन नमक क्यों पड़ा हुआ है, ये पर्टिकुलर रेत क्यों है वहां पर? क्योंकि वहां पर कभी समुद्र था, बड़ी बड़ी नदियां थी, घाघर, घाघरा जिसे कहते हैं, सरस्वती, आ, ये दो बहुत बड़ी मुख्य नदियां थीं। इसके अलावा तीन और छोटी छोटी नदियां थीं। उसकी चर्चा मैं तब करूंगा जब मैं फर्दर सिविलाइजेशंस की बात करूंगा। और यहां से शिव पूजा उत्तर भारत की ओर आती है। उत्तर भारत में भी शिव पूजा उस वक्त हो रही है, लेकिन जो नटराज की या पशुपति वाली पूजा है वो इस क्षेत्र से आ रही है। शिव जी का दूसरा स्वरूप कैलाश में है, त्रिविष्टप प्रदेश। और उस वक्त भी त्रिविष्टप प्रदेश इतना ऊंचा नहीं है। आज एवरेस्ट है 8448 मीटर की हाइट पर, उस वक्त नहीं है। फोल्ड माउंटेन्स है ना, ये तो बढ़ रहे हैं, आज भी बढ़ रहा है हिमालय, और ऊंचा हो रहा है। तो ये ट्रायोलॉजी क्या है ब्रह्मा विष्णु महेश की, जो हड़प्पा में भी है तो त्रिविष्टप प्रदेश में भी है तो मगध में भी है। इस पर चर्चा करनी होगी।
करूंगा मैं चर्चा। आज की बातचीत मैं यहीं रोक रहा हूं। बस थोड़ा सा हम रिवीजन कर लेते हैं कि हमने पिछले एक घंटा दस मिनट में क्या क्या पढ़ा है। फिर मैं प्रश्न लूँगा। रुचि जी का एक प्रश्न आ चुका है, वो प्रश्न लूँगा, लेकिन मैं फटाफट पाँच मिनट में इसे कंक्लूड कर रहा हूँ। अगली बार और डिटेल में जाएंगे और गहराइयों में जाएंगे। बस इतना ज़रूर लिख देना आप कि क्या आपको ठीक लग रहा है, बस हाँ या ना में बता देना। तो आ, हमने ये पाया कि मिल है, मैक्स मुलर है, हंटर है और बेबिंगटन है, आ, इन स्मिथ है, इन सब लोगों के द्वारा इतिहास का जानबूझकर विकृति विकृतिकरण हुआ। और हमें इस प्रश्न का उत्तर अभी ढूंढना है कि आर्य, द्रविड़, मूल निवासी ये सब क्या है और किस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कौन बाहर से है, कौन अंदर से है, ये सारी चीज़ों पर अभी हम लोग बात करेंगे। और उसके बाद हमने ये बात करी कि एक ब्रिटिश स्कूल ऑफ थॉट से ये तीन हंड्रेड बीसी तक है, लेकिन उसके बाद जो फर्दर रिसर्चेज हुई तो ये आठ से दस हज़ार साल तक भी पुरानी सभ्यता हो सकती है। राम और कृष्ण जी के समय में यह सभ्यता पुष्पित पल्लवित हो रही थी और इस सभ्यता के कुछ पर्टिकुलर एरियाज़ हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन इसे कहते हैं, जो मूलतः दो हिस्सों में बटी हुई है, जिसका वर्णन हम हमने किया, Harappa सिविलाइजेशन, Mohenjo-Daro, ये दो एरियाज़ हैं। और इसमें भिराना और राखीगढ़ ये नए, बिल्कुल नए अपडेट्स ये हमें दे रहे हैं। और ये क्या बात कहते हैं, ये अभी पिछले दस वर्षों के अंदर अंदर ये अपडेट्स हमें मिले हैं। और ये क्या बात, ये क्या कह रहे हैं, क्योंकि भिराना में जो अभी मैंने आपको बताया हड्डियों वाली बात या जो पशुपालन वाली बात, ये भिराना से ही हमें पता चलती है। और ये सभ्यता अचानक कहाँ चली गई, इतनी बड़ी सभ्यता अचानक गायब कैसे हो गई, ये सारी चीज़ें हैं। और ये सारी बातें हैं तो ये किताबों में क्यों नहीं पढ़ाई जा रही, इसका उत्तर भी हमने ढूंढ ही लिया है, इसका उत्तर भी आज आपको मिल ही गया है। अच्छा, उसके अलावा Harappa और Mohenjo-Daro, भिरानी, राखीगढ़, इसके अलावा एक एक चन्हूदड़ो भी है एक जगह, और लोथल है, कालीबंगा, लोथल तो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसकी हम बात करेंगे, कालीबंगा, और उसके बाद सुरकोटदा, रंगपुर और रोपड़, इनके बारे में हमें बहुत गहराई से बात अभी करनी है, ये अगली बार हम लोग करेंगे। और आ, आ, वो कंक्लूजन पे जाने की कोशिश करेंगे आर्य और ये सभ्यताएं क्या हैं, और उसके बाद हम लोग फिर आर्यन इन्वेजन की भी बात करेंगे कि वो वास्तव में था कि नहीं था, कैसे था, ये सारी बातें करेंगे। और डीएनए क्या कहता है, क्योंकि डीएनए भी एग्जामिन हुआ है, तो डीएनए क्या कहता है, नेपाल से और श्रीलंका से इसका क्या संबंध है, ऐसी हमें बहुत सारी बातें करनी है। फिलहाल आज की बात यहीं रोककर अब हम कुछ देर प्रश्नोत्तर ले लेते हैं। हमारे पास अभी लगभग पंद्रह मिनट हैं। क्या सिंधु सभ्यता आर्य सभ्यता नहीं हो सकती? रुचि जी, इसकी बात मैं अगली बार करूंगा क्योंकि मुझे इसको बहुत गहराई से समझाना है, बहुत गहराई से बात करेंगे। इतिहासकारों ने इसे द्रविड़ सभ्यता क्यों कहा? आ, क्योंकि कर्नाटक तक के ट्रेसेस हैं आ, जो हमको मिल रहे हैं, कर्नाटक तक ट्रेसेस हैं, और इसीलिए उसको हमने द्रविड़ सभ्यता भी आ, कहा है। और इसके बारे में भी मुझे बहुत डिटेल से बातचीत करनी है अभी, और मैं करूँगा। मैं अगला क्वेश्चन लेता हूँ। रोहित श्रीवास्तव जी पूछ रहे हैं, Harappa सभ्यता के या सनातन संस्कृति के उत्तर पूर्व नॉर्थ ईस्ट इंडिया से क्या संबंध रहे हैं? <coughs> मगध तक के संबंध तो बहुत क्लियर हैं, नेपाल से इसके कुछ संबंध रहे हैं, ये दो चीज़ें तो क्लियर हैं। इस, इसी बीच में ये एरिया भी है, तो इसके संबंध वहाँ से भी हो सकते हैं। कार्तिक काले जी पूछते हैं, will India become Hindu Rashtra and eventually Akhand Bharat? इसका जवाब दीजिए प्लीज़। देखिए, भारत is already Hindu राष्ट्र, बस हिंदूज उसको समझ नहीं पा रहे हैं, ऑलरेडी हिंदू राष्ट्र। और मैं एक चीज़ और भी बताता हूँ, जब आप कुछ देर पॉलिटिक्स असाइड करके, जब आप हिंदू राष्ट्र का कॉन्सेप्ट लेकर, मतलब पॉलिटिक्स कैसी पॉलिटिक्स, वोट पॉलिटिक्स छोड़ के हिंदू राष्ट्र का अगर आप कॉन्सेप्ट लेके इवन मुस्लिम्स में जाते हैं और उनको बताते समझाते हैं, इवन वो भी बहुत सारे मुस्लिम्स को एग्री करते हैं। तो हिंदू राष्ट्र तो है ही है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ही तो नहीं है, अदरवाइज तो ये हंड्रेड परसेंट हिंदू राष्ट्र है, इसमें कहीं कोई दुराय है ही नहीं। यहाँ आप देख लीजिए, हर चीज़ में हिंदुत्व है, ठीक, हर चीज़ में सनातन संस्कृति का रिफ्लेक्शन है। पंथ अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में ना होते हुए भी अगर हम डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को या फंडामेंटल राइट्स को या बहुत सारे और प्रिंसिपल्स को देखते हैं तो उसमें बहुत स्पष्ट है हिंदू राष्ट्र की बात। हाँ, बीच में कुछ एक चीज़ें ज़रूर ऐसी आ गई जिसने जो हमारे लीगल कोड्स हैं वो हिंदूज़ और मुस्लिम्स के लिए अलग अलग कर दिए। आर्टिकल थर्टी की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई। एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल डिसीजन लिया गया माइनॉरिटी मेजॉरिटी वाला, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई। तो ये समय रहते रहते ये चीज़ें भी अब ठीक होने लगेंगी। और दूसरी बात आपने कही अखंड भारत की। देखिए, अखंड भारत के लिए अभी लंबा समय लगेगा। अखंड भारत मतलब पाकिस्तान, अखंड भारत मतलब अफगानिस्तान, अखंड भारत मतलब चुशूल, अखंड भारत मतलब चीन का अरुणाचल प्रदेश से बहुत आगे तक का हिस्सा, ये सब भारत का हिस्सा है जो हथिया लिया गया। लेकिन भारत एक प्राकृतिक भूमि है, इसलिए मुझे लगता है कि कभी ना कभी हम अखंड भारत अवश्य बनेंगे। जब सारी चीज़ें प्रकृति की तरफ जाती हैं तो राज्यों का निर्माण और विखंडन भी प्रकृति की तरफ जाता है, और वो प्रकृति भारत है। इसलिए एक समय ज़रूर ऐसा आएगा जब भारत पुनः अखंड भारत जो था वो बन जाएगा। ऐसा मेरा पुख्ता विश्वास है। नेहा जी पूछती हैं, बागपत खुदाई में मिले अवशेष भी क्या ऐसी सभ्यता के अंश हैं? हंड्रेड एंड वन परसेंट, क्योंकि मेरठ तक इसके ट्रेसेस हैं और बागपत वही एरिया है। महाभारत काल भी Harappa काल के साथ ही पुष्पित पल्लवित हो रहा है, तो चाहे वो रेखीगढ़ हो, राखीगढ़ हो, चाहे वो बागपत का इलाका हो, चाहे कुछ साइट्स जो है मध्य भारत में मिली हैं, दंडकारण्य वन में, रायसीन वगैरह के आसपास, तो कहीं ना कहीं ये सब एक दूसरे से मिलती हैं। ऋचा आर्य जी पूछती हैं, हमें हमारे इतिहास के विषय में तथा अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर जिस तरह आप सभी कार्य कर रहे हैं वे कोशिशें सराहनीय। बहुत बहुत धन्यवाद। सब आश्रम मिलके इस कार्य को कर रहा है ऋचा आर्य जी, और मैं आपका धन्यवाद सभी लोगों को प्रेषित कर दूंगा। मैं तो उसका एक छोटा सा हिस्सा हूँ, सब लोग मिलके वैसा कर रहे हैं। पार्थ जी प्रश्न करते हैं, मैं इतिहास की छात्र हमेशा यही सवाल रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता यदि 2000 साल पुरानी है और वही सबसे प्राचीन सभ्यता कही जा रही है तो रामकृष्ण की सभ्यता का क्या? मैंने आपको बताया आईआईटी खड़गपुर के, और वो नेचर में वो छपा हुआ भी है, उस पत, उस, वो जो जर्नल है उस उसमें वो छपा हुआ भी है, वो सभ्यता कैसे ख़त्म हुई इसकी भी उसमें चर्चा है। और अगर आप उसको पढ़ते हैं तो आप, आप वो उसके ट्रेसेस हैं आठ हज़ार साल पुरानी लगभग, जिसमें श्री राम का समय भी आता है, श्री कृष्ण का समय भी आता है। तो ये कल्पना नहीं है, ये अलग अलग <coughs> भारत के ही अलग हिस्से में, एक उत्तरी हिस्से में, एक पश्चिमी हिस्से में हिस्से में ये सभ्यताएं जन्म ले रही हैं। दक्षिण हिस्से में सभ्यता अलग रूप से चल रही है। तो भारत के अंदर ही ये सभ्यताएं चल रही हैं और इसका सीधा सीधा उससे संबंध है। जब आप लव कुश के राज्यों के बारे में सुनेंगे तो आप देखेंगे जो पक्ष पश्चिम क्षेत्र है ये पूरा लव के अधिकार में था। लवपुरी को ही आज का लाहौर कहते हैं। और कुशी कुश ये जो जो दक्षिण की ओर चलते हैं, पूर्व दक्षिण की ओर चलते हैं, ये इस इसका राजा कुश बने थे। तो इस प्रकार का ये मैं पूरी संरचना एक बार आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन इतिहास जो है वो उन लोगों का इतिहास है जिनको धर्म में बिल्कुल भी विश्वास नहीं है, जिनको पुरानी सभ्यताओं में बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। इसीलिए उस इतिहास का हम क्या कह सकते हैं। लेकिन हम अब बहुत सारे लोग, आप जैसे लोग खोज कर रहे हैं और वह चीज़ों को क्वेश्चन कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात है क्वेश्चन कर रहे हैं, तो धीरे धीरे अपने आप चीज़ें ठीक होंगी। खुशी गुप्ता जी पूछती हैं, who are those intellectuals who challenged Mill and Muller and advocated the factual factual data, some references for self study. Smith, they were led by Smith, Vincent A Smith. Vincent A Smith ने उनको चैलेंज किया। ये आ, आ, वहीं के आ, बहुत सारे, और उसके बाद लॉर्ड थॉमस बेबिंगटन ने उनको चैलेंज किया और विलियम हंटर ने उनको चैलेंज किया। हालांकि ये कोई भी भारत के पक्ष में नहीं है, लेकिन मिल को चैलेंज कर रहे हैं, <clears throat> उसके थॉट्स और आइडियाज़ को चैलेंज कर रहे हैं और वह एक नया नैरेटिव गढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। वो नैरेटिव भी हमारे हक में नहीं है, लेकिन वो दोनों स्कूल्स में आपस में मतभेद हैं, डिसेंशंस हैं। एक ये क्वेश्चन है मुझे शरद कुमार जी का, गुरुजी कभी काशी, मथुरा, ayodhya आदि ऐतिहासिक नगरों की खुदाई क्यों नहीं की गई? जानबूझ के नहीं की गई, क्योंकि जो चाहते थे खुदाई हो वो उसको केवल धार्मिक दृष्टि से ही खुदवाना चाहते थे, और खुदवाना भी नहीं चाहते थे, वो ये चाहते थे बस ये मान लिया जाए। ऐसा नहीं हुआ, कोई भी ऐसा नहीं होगा और कभी भी ऐसा नहीं होगा, मनवाना पड़ता है। और लड़ने से नहीं होता सब कुछ, तर्क से भी होता। देखिए अभी भी हम कोर्ट से ही जीत के आए ना, तर्क के आधार पे ही आए। तो <coughs> दूसरी जो जमात थी उसने ये कहा कि नहीं, धर्म कुछ होता ही नहीं है, और आप कहते हैं मान लो, हम तो नहीं मानते, बाबर तो हमें यहीं दिख रहा है इसलिए उसको तो हम मानते हैं, औरंगजेब तो हमें यहीं दिख रहा है इसलिए हम उसको मानते हैं, हम पीछे मानते ही नहीं, जाओ खारिज।
तो वो इसलिए वो खारिज कर दिया गया। और नेहरू जी भी जब इंदिरा गांधी को एक लेटर लिखते हैं, मेरे ख्याल से देहरादून जेल में थे, नेहरू जी ने एक आर्टिकल पढ़ा इसके बारे में, Harappa कल्चर के बारे में, तो उस वक्त वो डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिख रहे थे या glimpses of the world history लिख रहे थे, तो वो इंदिरा गांधी के साथ कहते हैं कि वहाँ हम जाएंगे। हालांकि गए नहीं, उनके जाने के कोई बहुत ट्रेसेस मिलते नहीं हैं, लेकिन वो जाकर उसकी स्टडी करना चाहते थे। काश कि उसकी डिटेल स्टडी उन्होंने उस वक्त की होती तो काशी, मथुरा, ayodhya का सत्य भी उनको पता चल जाता। बहुत सारे और प्रश्न भी होंगे जो हम बाद में लेंगे, और बस आप ये कोशिश कीजिएगा कि जो आज हमारी बातचीत हुई इस पर मनन कीजिएगा। बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आई होंगी, पुनः आप समझने की कोशिश कीजिएगा, पुनः इस वीडियो को देखिएगा, बार बार इस वीडियो को देखिएगा, क्वेश्चंस तैयार कीजिएगा, क्योंकि जो सेट पैटर्न से आप लोग अभी तक पढ़ते आए हैं मैं उसको तोड़ रहा हूँ, मैं उसको तोड़ रहा हूँ। मैंने मैंने अपने जीवन में बहुत सारी परंपराएं नहीं मानी जो समाज संगत नहीं है, मैंने उसको तोड़ा। मैंने शांतिपूर्वक, श्रद्धापूर्वक अनेक विद्रोह किए, चाहे छोटे लेवल पर किए, लेकिन किए। बड़े परिवर्तन के लिए आपका साथ चाहिए, कर सकते हैं हम सब लोग मिलकर। आप साथ दीजिए तो ज़रूर हो पाएगा, लेकिन उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, पहले चीज़ों को समझना पड़ेगा। शोर मचाने से कुछ नहीं होगा, शोर मचाने से किसी को टिकट मिल सकता है, लेकिन भारत की सभ्यता का ज्ञान नहीं मिल सकता। तो इस पर आगे की बातचीत हम फिर करेंगे। तो इस जो हमने एक सेट स्ट्रक्चर है आज इसे तोड़ा है, इसलिए बहुत सारी चीज़ें कंफ्यूज करेंगी आपको, क्योंकि मेंटल ब्लॉक बन गया है। हमने बना दिया, हमारे बड़ों ने हमारा बना दिया, ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहा मेंटल ब्लॉक। इसे तोड़िएगा और एक खुले दिमाग से एक नए तरीके से अध्ययन कीजिएगा। ये ठीक है, ये एक अजीब सी स्थिति होगी कि जो आप समझेंगे ये सही है, जो एविडेंसेस कहेंगे ये सही है, वो आप लिख देंगे अगर तो जीरो नंबर आएगा। क्या करें, हमारा सिस्टम ऐसा है। वो अगर आप यूपीएससी में लिख देंगे जीरो नंबर आ जाएगा, हमारा सिस्टम ऐसा है। लेकिन फिर भी अब लोग समझ रहे हैं, चीज़ें अच्छी होंगी। इसी लेक्चर को अगली बार कंटिन्यू करेंगे। चलता हूँ, राम राम, नमस्कार। आप सब लोग सुखी रहें, स्वस्थ रहें, आपके परिवार हंसते खेलते रहें, आप देश के समाज के कार्य करते रहें। इतनी शक्ति प्रभु आपको दें, सामर्थ्य प्रभु आपको दें, और कहिए भारत माता की जय।